जहीं दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने प्रिवार हम्रेक्षा की यूट्यूब चैनल पर आज हम बात करेंगे लूसेंट बुक की देखिए यदि आप HP पुलिस की त्यारी कर रहे हो न, HP पुलिस की त्यारी कर रहे हो जहां आप फोरेस्ट गार्ड की त्यारी कर रहे हो, पटवारी की या HP पीएसी की त्यारी कर रहे हो अगर आप किसी को भी पूछोगे न, कि जीक के के लिए हमें क्या पढ़ना है जी तो बो बोलेंगे, हमने तो लूसेंट बुक पड़ी थी ठीक है, तो आप भी एक्साइटमेंट में लूसेंट के वोगर खरीद रोगे ठीक है, पर जैसे ही इसका पहला पेज खुलोगे, तो आपके लिए ये बोरिंग बुक सावित होगी क्योंकि जैसे ही आप पहला पेज पढ़ना स्टार्ट करेंगे, दूसरा पेज पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आप मैक्सिम्म पाँच पेज असानी से पढ़ लोगे, फिर आपको बोरियत जैसी मेशूस हो जाएगे विकाउज अगर आप एक्जाम को देखो ना, एक्जाम को देखो, तो आपको एक्जाम में जो पूछा जाता है, इस बुक में कुछ एक्स्ट्रा ही बढ़ा चड़ा कर बताया जगया है ठीक है, आपको इस सीरिज में सिर्फ और सिर्फ वही जानकारी दी जाएगी लूसेंट बुक की, जो आपको पड़नी होती है मेंस जो एक्जामिनेशन पॉइंट अउफ ब्यू से मोस्ट इंपोर्टन जानकारी होती है समझ गए, क्या सीरिज है ये, क्यूं स्टार्ट कर रहा हूँ ये सीरिज हर दिन हम पड़ेंगे हर टोपिक, ठीक है, नया टोपिक पड़ेंगे और पूरी इलूसेंट बुक एक महिने में खतम कर देंगे इतिहास से स्टार्ट करेंगे, बुगोल, पॉलिटी, एकनोमिक्स, साइन्स, देन आपका स्टैटिक जान भी बिद्ध, ठीक है पीडियों पाँ आपकी इंपोर्टन होगी, हच्पी पुलिस, फोरेस्ट गार्ड, हच्पी पीस्सी, जिस एक्जाम में आपकी सिंपल बोल दिया, जिस एक्जाम में आपकी जियस आती है, मीन्स, हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी, एकनोमिक्स और स्टैटिक जी के आता है, साइस आती है उन सबी एक्जामों के लिए ये सीरीज काफी इंपोर्टन है, इस सीरीज की क्लास नंबर वन है चलें, करें स्टार्ट, पहली स्लाइड में देख लो, स्क्रीन शोट ले लो इसका सबसे पहली क्यूंकि इस बुक में का इस जो स्लाइड है, इसमें काफी चितरकारी होने वाली है तो बाद में आपको स्क्रीन शोट लेने का टाइम नहीं मिलेगा, समझ गए? अब बार ही आती है, जैसे ही आप पहला भर का खोलो, गिनेस का तो आपको देखने को मिलेगा भारत का इतिहास ठीक है? जैसे मेरे जैसे स्टूडेंट, जिन हुने साइंस ही पड़ी है नोन मेडिकल ही पड़ा है, इतिहास के साथ उनका 36 का अंकड़ा होता है इतिहास पड़ना तो उनको ना गवारा होता है बट पुलिस में या फोरेस्ट गार्ड में या केसी भी एक्जाम में उन्हें सेलेक्शन भी लेनी है इतिहास भी नहीं पड़ना है, उन सब के लिए वीडियो का भी इंपोर्टन्ट है ठीक है, देखिए अगर हम साइन्स टूडेंट है ना, मैं भी साइन्स टूडेंट हूँ बट इतिहास एक ऐसी चीज है ना मैंने प्लस टू करी, फिर कंपिटिटिव एक्जाम की त्यारी करी उसके वाद मेरे को लगा कि मेरे को आर्ट्स परना चाहिए था विकाउज जो हमारे किसी भी कंपिटिटिव एक्जाम है ना, उसमें साइन्स सिर्फ और सिर्फ साइन्स कम आती है, और हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी, एकनोमिक्स, स्टैटिक, क्रेंट अफियर, ये ज़्यादा आते हैं मेरे को तो लगा कि आर्ट्स बेटर है जैसे हमारे कंपिटिशन एक्जाम है ना, कोई भी कंपिटिशन एक्जाम ले लो साइन्स वाला बच्चा जो है, इसे कम ही अडवांटेज मिलती है समझ गए? अब बारी आती है, इतिहास की साइन्स वाले सुन लो इतिहास शब्द का मतलब होता है बास्तविक अर्थ होता है कि कोई भी चीज ऐसी ही थी अतीत में कोई भी कटना हुई है वो वैसी ही थी और वैसा ही हमें पढ़ना है इतिहास ऐसा ही था समझ गए? इतिहास ऐसा ही था समझ गए, आई बात समझ अब जे 4-5 लाइने लिखी है न, फालतू के लाइने इसमें examiner पूछ भी लेगा, तो आपको किस परकार से question पूछता है तो ध्यान में रखेगा, भारत को महाकाब्यों और पुरानों में किस नाम से जन जाता है तो सिर्फ और सिर्फ ये नाम जात रखना है भारत बर्ष, ठीक है और भारत भरत का देश, भरत का देश, ठीक है अगर जुनानियों का पूछ लिए जाए, कि जुनानियों के संदरब में हमारे देश को अनोंने क्या कहा था, तो इंडिया अगर आपको मुस्लिम पूछ लिए जाए, कि मुस्लिम होने क्या कहा था हिंद, जां, हिंदुस्तान, ठीक है इस में पूरे छे लाइनों में सिर्फ और सिर्फ काम के वर्ड जो है वो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे वर्ड जो है वो एक लाइन लास्ट की, इंपोर्टन्ट है इसे आपर टिक लगा लीजिए, चापर हाइलाइट कर लीजिए विकाउज यदि आप कोई भी फ्यूचर में ये खोलोगे तो आपको बार-बार यही लाइने रेपीट याद करने है एक्स्ट्रा कोई नहीं पढ़ना है कि उत्तर भारत में, फ्लानाट, जो भी है ठीक है, अब बारी आती है, साइंस वाले सुन लो देखिए, इतिहास जो है ना, जैसे हम साइंस में पढ़ते हैं साइंस में हम पढ़ते हैं, फिरिक्स, फिर आपकी, केमिस्ट्री पिर हमारी बायोजी, बायोजी में बोटनी, फिर जूलोजी ठीक है, इसी परकार से यदि हमने इतिहास पढ़ना है ना, इनकी वी बरांचेस हैं इनको व्यावा फिजिक्स, कमिस्ट्री, बायोजी के जैसा जाद रखो इनको इनकी 3 branches है पहली है आपकी प्राचीन इतिहास ठीक है? P्राचीन इतिहास दूसरी है तीसरी है प्राच अधूनिक इतिहास या फिर है modern history ठीक है? ये है आपकी ancient history इंग्लिष वाले सुनो ancient history ठीक है? दूसरी है medieval history तीसरी है modern history, ये है history, समझ गए? अब बारे आती है इतिहास है तो इसके स्थोत भी पता होना चाहिए कि ये कहां से हमें इसकी जानकारी मिलती है, किसी भी चीज की हमें कहां से जानकारी मिलती है तो याद रखेगा प्राचीन इतिहास की जानकारी हमें धार्मिक गरंतों से मिलती है इतिहासिक गरंतों से मिलती है, तीसरा बिदेशियों ने जो भी विवर्ण किया है इससे मिलती है देखे ये काफी reliable नहीं होता है विकाउज इसमें क्या होता है कि जो बिदेशी है ना अगर आप अंग्रेज हो माल लो आप अंग्रेज हो तो आप वहां के इंग्लेंड के राजाओं जा इंग्लेंड के गवर्नरों जा लोडों की आप उनहीं लोड्स की इन पर इतना rely नहीं कर सकते है क्यों था है पूरा तात्विक संबंध शाक्षित means ये हमें खुदाई से मिलते हैं या किसी ने अभी लेख लिखे है कहें पर कुछ लिखा है पत्थर पर जानकारी दी है पत्तों पर जानकारी दी है या फिर ये जानकारी हमें खुदाई से मिलती है जैसे हडपा सब्वेता के बारे में हमें मिली ठीक है सिंदू गाटी सब्वेता के बारे में हमें मिली खोद खोद कर हमें पता चला कि यहाँ पर इंटे मिल रही है फिर यहाँ पर बरतन मिल रही है यहां पर मोहरे मिल रही है, यहां पर पश्यों के तंकाल मिल रही है, ठीक है, पंजर मिल रही है, समझ गए, वह क्लियर, अधर स्टार्ट करते हैं, पहले दो से, धर्म के गरंथ और इतिहासिक गरंथ, ठीक है, धर्म के गरंथ और इतिहासिक गरंथ, पहला और दूसरा, पहल और दूसरा पढ़ते हैं हम देखे धार्मिक गरंत की बात की जाए तो सबसे में बात आती है बेद की सबसे में बात आती है बेद की अब इस पांच लाइनों में आपको सिर्फ और सिर्फ ये याद रखना है कि बेदों की धार्मिक गरंत बेद धार्मिक गरंत बेद ठीक है अगर आपको पूछ लिये जाए कि बेद कितने प्रकार के होते हैं? चार, कितने? चार, कौन-कौन से? रिगवेद, जजुरवेद, सामवेद, अर्थवेद करो मेरे साथ सालन, बोलो मेरे साथ साथ वीडियो देख रहे हो, जो भी वीडियो देख रहा है तो बोलो मेरे साथ कितने होते हैं total, चार कौन कौन से, रिगवेद बोलो, ज़जुरबेद देख देख के बोलोगे, तो असान रहेगा आपके लिए, बोलो देख देख के बोलो, आपको अभयास हो चाहिए रिगवेद जजुरवेद सामबेद अर्थवेद कितने कितने हैं चार होते हैं टोटल है रिगवेद जजुरवेद सामबेद अर्थवेद समझ गए अब डिस्क्रिप्शन देखते हैं रिगवेद की डिस्क्रिप्शन देखें रिगवेद के बारे में सिर्फ और सि सिर्फ ये वाले आकड़े आपको याद रखने हैं, क्योंकि यहीं से आपका examiner प्रशन पूछता है, कि रिगवेद में total मंदल कितने होते हैं, तो याद रखेगा 10, कितने 10, कितने 10, ठीक है, तू तक कितने होते हैं, 1026, कितने 1026, कितने 1026, याद करवाकर ही बेजूंगा है, आर्स वाला हो, सब के लिए इतिहास जो है, वो अच्छा subject बनना चाहिए, interesting बनना चाहिए, ठीक है, अब बारे आती है, HP Police में, previous year में question पूछा जाता है, पूछा गया था, HP Police में, question पूछा गया था, कि जो गाईतरी मंतर है, वो किसको समर्पित है, तो answer था, सबित्री क समर्पित है, किसको समर्पित है, सबित्री को समर्पित है, ठीक है, समझ गए, अब घाईतरी मंतर के बारे में, किस मंदल के, में, जानकारी दी गई है, किस मंदल में है, तीसरे मंदल में, किस मंदल में है, तीसरे मंदल में, समझ गए, हुई बात clear, next, दूसरा टाइप है, दूसरा दूसरा है जजुर पहले में मैंने क्या वोला भूलना बिलकुल नहीं है ठीक है रिगबेद कौन सा रिगबेद इसमें क्या था इसमें था सरजी गाइतरी मंतर क्या था गाइतरी मंतर किस मंडल में थर्ड मंडल में किस मंडल में? थर्ड मंडल में. तोटल कितने होते हैं? दस. फिर आपके सुतक कितने होते हैं? एक हजार थाइस. वालर्न रिखबेद. वालर्न. ठीक है? कभी-कभी पूछ ले जाता है कि दसमा मंडल जो है वो किस से संबंदित है? तो आपको याद रखन है पुर्शिशू तक से संबंदित है. समझ गए? अब जैसे दूसरा जो बेद है ना, दूसरा है आपका जजूर बेद. क्या बोला मैंने? जजूर बेद. इसमें मंतरों के बारे में बताया गया है. किसमें? जजूर बेद में मंतरों के बारे में बताया गया है. ठीक है? फिर मियमों के बारे में बताया गया है. जितरे भी हमारे जग्य होते हैं पाठ होते हैं, पूजा पाठ होते हैं, ठीक है? हवन होते हैं, उनमें जो भी मंतर बताया जाते हैं, वो इसके अनुसार वो इसके अनुसार किसके जहजुरुवेद के अनुसार समझ गए? आई बात समझ में ठीक है? अब आया सामबेद तीसरा आया सामबेद तीसरे में कोई भी मंतर है न जैसे पता है आपको गाहितरी मंतर क्या होता है? गाहित्री मंतर, छोटे-छोटे हम होते थे, तो स्कूल में गाया करते थे, ओम बूर बबसवा, तस्यवितुर बरेनियम, वही वाला गाहित्री मंतर, ठीक है, तो इसी मंतर को, जदि हम रिक बेज़े में बात करें, तो इस मंतर में था आपका गाहित्री मंतर, इसमें सिर्फ जजूर बेद में हमें पता चला, जे मंतर जो है, वो कहां प्रयोग होते हैं, कहां प्रयोग होते हैं, यग्जों में, पूजा पाठों में, पीदी बिदानों के बारे में, इसका संबंध है, ठीक है, अब तीसरे मंतर, तीसरे बेद में हमें क्या पता चल रहा है, तीसरे बे भी सकते हैं जब कोई भी मंतर है तो यदि साम बेद की बात आए तो यहां पर पूरी टून के साथ बोला जाता है अम पूर भवस असे भितुर भरे नियम ऐसे ठीक है समझ गए आई बात समझ भें आई बात ठीक है अब लास्ट है हमारा अर्थबेद क्या है अर्थबेद इस में अर्थ डूनने लग पड़ते हैं कि इसका कोई भी मंतर है इसका पता होना चाहिए किसके बारे में हैं ठीक है किसके संबंद में हैं महत्तव की बात की जाती है इसमें ठीक है समझ गए नेक्स्ट इसमें एक और लाइन लास्ट वाली याद रखनी है कि यह जो हमारा अर्थबेद है यह अंद विश्वासियों का इसमें भी वरण मिलता है अंद विश्वासियों का भी वरण मिलता है समझ गए नेक्स्ट बात आती है क्वेश्वासियों आपको बार बार पूछ रहता है इतना जो भी इस देखिए जो भी इस वीडियो में आपको स्क्रीन छोट के थूर समझा रहा हूं न वही आपको पढ़ना है और जो मैंने छोड रखा है वो आपको एक वार ऐसे ही देख लेना है ठीक है ना कि बराबर है आप नहीं भी देखोगे यदि आपको जो टिकल हो गा रहा हूं आपको वही वाले एक्ट आप याद रखोगे तो भी आपका 100% आपका काम चल पढ़ेगा 100% समझ गए अब इतना बड़ा पैरा है इतना बड़ा इतना बड़ा पैरा है कून याद हमें तो रहता नहीं याद ठीक है इसमें जर्फ और जर्फ आपने सिंपल सा ये वाली लाइन याद रखनी है ठीक है ये वाली लाइन याद रखनी है साइंस वालों के लिए इतना बड़ा है ठीक है कि हमारा सबसे पुराना बेद कौन सा है कौन सा है हमने बेद कितने होते हैं, बताओ, चार, कौन-कौन से, रिकवेद, यह जूरवेद, सामवेद, अर्थवेद, ठीक है, सबसे पुराना, जैसे प्राचीन, रिकवेद, और सबसे नया, रिसेंटली जो बना है, अर्थवेद, आई बात समझ में, अगर आपको फेपर में पुरानो के संग्या, पूछली जाए, कि पुरान कितने होते हैं, टोटल, कितने होते हैं, ठारा, कितने होते हैं, ठारा, ठीक है? समझ गए अब पुरानों में सबसे पुराना पुरानों में सबसे पुराना मतस्य पुरान क्या बोला मैंने मतस्य पुरान क्या बोला मतस्य पुरान समझ गए पुरानों के संक्या ठारा सबसे पुराना मतस्य पुरान यदि बेदू की बात की जाए, इतने है टोटला, चार, सबसे पुराना रिगवेद, सबसे नया अर्थवेद, यह बाद में बना, ठीक है, समझ गए, अब नेक्स्ट है, अच्छे से याद रखो, काफ़ इंपोर्टेंट है नेक्स्ट है, जैसे हम हिंदू दर्म की बात करते गीता, ठीक है, समझ गए, अगर हम इसी परकार से आपने पढ़ा होगा बुद्ध धर्म, पढ़ा है, नहीं पढ़ा है, तो आपको कले आपर सुक्रवादूंगा, वो भी बुद्ध धर्म, ठीक है, फिर आपने पढ़ा होगा जैन्दर्म, फिर आपने पढ़ा होगा जैन जैसे हमारा भागुत गीता है धर्म गरंत इसी प्रकार से जो इनका बुद्ध का धर्मक गरंत है न हीनयान, हीनयान, पता है आपको, एक होता है हीनयान, एक होता है महायान, एक होता है हीनियान, एक होता है महायान, आपको बुद्ध धर्म बाले लेच्चर में पढ़ाओंगा, पूरी की पूरी, काफी इंटरस्टिंग है, ठीक है, कि क्या-क्या हमारे चंदरगुप्त ने कौन सा धर्म अपनाया था, जैन अपनाया था, जैन अपना, बोध अपनाय था, ठीक है, कैसे वो खत्म हुए थे, युद्ध मेनी वो अचंदरगुप्त खत्म हुए था, ठीक है, उसने ऐसा कुछ किया था कि उसकी, वो तब तक खाना नहीं खाएगा, जब तक उसकी मौत ना हो जाए, तो वो वाली कौन सी प्रता थी, संथारा प्रता, बड़ा मज आया इतिहास में, ठीक है, पूरा का पूरा आपको आने वाले लेच्चर में पढ़ाऊंगा, समझ गए, हीदियानों का कौन सा बताया मैंने प्रमुक्रंत, कथा बस्तू, क्या है, कथा बस्तू, ठीक है, जिसमें वुद्ध के जीवन चिरित्र के बारे में बताया गया है, ठान में रखनी है, ये वाली लाइन, ठीक है, जो मैंने बोला, जैसे हिंदु दर्म का ये है, बुद्ध दर्म के हीद्यान संग का ये है, समझ गए, महायान का इतना कलेर नहीं है, वो बार बार नहीं पूछ रहता है, अब यदि बुद्ध दर्म का है, इसी परकार से जैन जैन दर्म का कोई न कोई तो होगा, तो जैन दर्म का है भगवती सूत्र, क्या बोला मैंने, भगवती सूत्र, ठीक है, समझ गए, चले, नेक्स्ट, इतनी बहुत सारी लाइन है, बंदा कमजोर दिलवाला तो कहां पी जाता है, ठीक है, यहाँ पर पढ़ो, ये वाले रहा हूँ, वही आपने हाईलाइट कर लेनी है, या गोपी पर नोट कर लो, जिस के पास, जिस स्टूडन के पास हमारे बुक नहीं है न, उनके लिए ही मैंने स्क्रीन शोट लेकर रखे हैं, बरना इनको पता है, मैं कोरे कागचवर पढ़ाता हूँ, ऐसे पढ़ाता ये वाली लाइन नोट करो कि जैन दर्म का अपनी वाशा में लिख लो कि जैन दर्म का गरंथ कोन सा होता है, बगवति सूत्र, और महायान संग का बोध दर्म का जो गरंथ है, वो है आपका कथा बस्तू, ठीक है, और ये वाली लाइन नोट करो, कि जो अर्थ शास्त्र जाना जाता है और विश्णु गुप्त के नान से भी इन ही को जाना जाता है समझ गए हमारे प्यारे स्टूडेंट्स अब नेक्स चब इस लाइन में आपने नोट रखना है बार बार पूछ दिए पूछा जाता है आपको राज तरंगनी पुस्तक किसके दौरा लिखी गई है राज तरंगनी पुस्तक किसके दौरा लिखी गई है तो आपको याद रखना है क्या याद रखना है कलहन ठीक है कलहन अब पूछा जाता है राज तरंगनी तो पता है आपको कलहन के दौरा लिखी गई है बट राज तरंगनी में किसके इतिहास के बारे में वर्नन किया गया है समझ गए समझ गए जी next है आपका अष्ट द्याई अष्ट द्याई पुस्तक जदी आपको ये वाला नहीं आएगा gosh expand तो आपको ये वाला exam में आएगा कि अष्ट द्याई पुस्तक केस के द्वारा लिखी गई है तो आपको याद रखना है पानेनी क्या बोला मैंने पानेनी ठीक है पानेनी पानेनी ने अस्ट द्याई पुस्तक लिखी गई है पानेनी द्वारा ठीक है अब बात आती है पानेनी ने अस्ट द्याई तो लिखी राज सरंगनी तो हमें पता चल गया कि किश्मीर के दिहास के बारे में है बट अस्ट द पाननी उन है पाने नी बताओ मेरे को जल्दी से त crackوس के बारे में किसके बारे में है संस्कुत बयाकरण की पहली कुस्तक त्री करूं इस्ध्र जैसे हैं आपके सामने इस उरे यह ऊरी तो आप स्क्रीन शोट लो सबसे पहले ठीक है क्यूंकि बाद में आपको पता है इस प्रकार के हालत हो जा रही है यह स्लाइड की चलो हमने दो तो पढ़ लिये कौन-कौन से धर्म गरंथ त्रोत पढ़ रहे हैं सबसे पहले हम ठीक है ध्यान में रखेगा यह बात धर्म गरंथ गरंथ ठीक है फिर हमने इतिहासिक गरंथ ठीक है अब हम तीसरे नमबर पर पढ़ रहे हैं जो रिलाइवल नहीं होते हैं विदेशियों दोरा विवर्ण किया गया भारत के बारे में जहां इनके दोरे में examiner किस परकार से question पूछता है पहले तीन छोड़ देने हैं आपको पहले तीन कोई भी examiner कोई तीनों में ये वाला याद रखो आपर इतिहास के पिता फादर ओफ हिस्ट्री कौन कहलाते हैं है हैरोडोटस हैरोडोटस इनके दोरा पुस्तक लिगी गई है हिस्टोरिका हिस्टोरिका ठीक है है समयच गए बाकिया आपको कोई भी अन्य याद करने कोई अवश्कता नही ठीक है पांच वां कट कर दो छेमा कट कर दो आठवां भी कट कर दो पढ़ना है आपको दूसरा चोथा और सात वा ठीक है भार भार एक्जामिनेशन जदि आप पुराने खिलाड़ी हो examination point of view से means competitive exam की field में आप पुराने खिलाड़ी हो तो आपको बार बार question देखने को मिलता होगा कि इंडिका पुस्तक जो है वो किसके दोरा लखी गई है इंडिका पुस्तक किसके दोरा लखी गई है तो आप जवाब देते होगे maxinez के दोरा लखी गई है maxinez कोन था सेलुकस निकेटर का राज़ूत था ये सिकंदर का राज़ूत था ठीक है ये सिकंदर का सेनापती था ठीक है और चंदर गुप्त के दरवार में आया था समझ गए समझ गए सत्मा पॉइंट पढ़ो भारत के बुगोल नामक पोस्तक किसके दोरा लखी गई है तॉलमी दोरा किसके दोरा तॉलमी दोरा next जातरी आते हैं कहां कहां के चीन ठीक है क्याइना के करवना वाला देश फाहियान question आपको पता किस परकार से आता है ये नहीं आपने यादखना है दूसरा नहीं आपने यादखना है करत कर दो ये वाली लाइन ये पूरा का वुरा question आपको किस परकार से आएगा बंदे का नाम है फाहियान क्या है फाहियान पॉशन आपको इस प्रकार से आएगा कि चंदरगुप्त दुटिय के दरवार में कौन सा चीनी लेखक था ठीक है आया था तो आपने जवाब देना है फाहियान ठीक है फाहियान का संबद्ध है चंदरगुप्त तु से इसी प्रकार से रहा हम हाता है पहला अता फाहियान किसके दुवार में आया था चंदरगुप्त दुटिया की ठीक है इसी प्रकार से क्वेशन आता है हैंसांग, हैंसांग किसके दरवार में आया था, तो हर्ष वर्दन, हर्ष वर्दन के दरवार में आया था, अब हर्ष वर्दन के दरवार में आया था, जैसे ये दरवार में आये न, जैसे कोई भी आपके गर में relative आता है, ठीक है, हम पहाड को बारी लोग पोलते है कोई परो ना आता है कि परोना आये तो उसका कैम क्या होता है आपको देखेगा कि नग्चा बाहर जाता है कोचिंग सेंटर जाता है van child में पढ़ता है ओन लाइन क्लासिस लगाता है ठीक है उसकी मँंई एसी करती है उसकी ममी है वो आपके घर की गत्वितियां नोट करता है ठीक है बैसे ही फाहियान चंद्रगुप्त टू के घर की ऐसी गत्वितियां नोट करता था ठीक है बैसे ही फाहियान जो है ना वो हर्शवर्दन के राज़्चे की ऐसी गत्वितियां नोट करता था इसने एक कहानी सुनाता है बोलता जैसे ही मैं इसके दरुआर में हर्शवर्दन के दरुआर में पहुंचा ना तो मैंने इसकी द्यालुता देखी और मैं फैन हो गया मैंने हर्शवर्दन की द्यालुता देखी और मैं इसका फैन हो गया ठीक है किसी ने पोचा क्यूं क्यों फैन हुआ ऐसे भी क्या करता था यह, तो इसने बोला, जैसे मान के चलो, ये है कुर्सी, ठीक है, ये है जेर, यहाँ पर ये बैठा है, ठीक है, यहाँ पर ये बैठा है, तो इसके दिरुआज में कोई भी आये न, यहाँ पर एक हर साल, ये कनोज में मेला लगाया करता था कहां पर कनोज में कनोज में मेला लगाया करता था तो मेले में क्या हुआ करता था मेला लगाया करता था तो मेले में जो भी वेक्तिया था था न इसे बोल देता था कि हर्षवर्दन मेरे को आपके गले की सोने वाले चैन चाहिए तो ये इतना द्यालू था हर्शवर्दन तो सोने की चैन इसे मिल जाती थी अब बोलो कोई मोधी जी को मोधी जी मैरे को ये वाला चाहिए तो वो देते हैं जिस्ट यो के पार्थ ठीक है अब बताओ अब बारे आती है हेंउंग सांग की हेंउंग सांग को इस नाम से भी जाना जाता है ठीक है ये आपको याद रखना है सयूकी ठीक है रहेगा याद चोथा आपको शोड़ देना है अब अर्बी लेखक आते हैं कोन आते हैं अर्बी लेखक अल्बुरूनी किसके साथ आया था भारत में? महमूद गजनवी, ठीक है? महमूद गजनवी के साथ भारत में आया था अब question आपको इस प्रकार से आ सकता है कि किताब लहिंद, किताब लहिंद यक्तकी के हिंद पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो याद रखेगा अल्बुरूनी के द्वारा लिखी गई है ठीक है रहेला पुस्तक किसके द्रौरा लिखी गई है एबन बतूता एबन बतूता ठीक है इबन बतूता समझ गए चले नेक्सट स्लाइड के और हमारा नेक्स स्लाइड है अब बATT आती है चोथे की तीन तो हो गे हमारे complete धार्मिक गरंथ भी हो गया इतिहासिक गरंट भी हो गया तीसरे विदेशी भी चले गया आकर मेंसर उनके लेखोगों का विवरन भी हो गया अब बात आती है चोथे वाली ठीक है पूरा तात्व शक्ष ठीक है जो हमें खुदाई के दोर में है जग किसी पत्थर पर किसी ने कुछ लिखा है ठीक है ये आते हैं चोथी के टागरी के लिए अब वो क्वश्चन आपको इस प्रकार से आ सकता है कि जो आपकी ये अविलेख है हाथी गुंपा अविलेख क्या बोला मैंने हाथी गुंपा अविलेख ये किस शासक से संबन्दित है तो आप याद रखें कलिंग के राजा खारवेल से संबन्दित है राजा खारवेल से संबन्दित है जुना गड़ अविलेख प्वश्चन आपको इस प्रकार से आ सकता है कि जुना अविलेख किस से संबन्दित है फुल्याकेशिन दृत्या, ठीक है, समझ गए, इसी परकार से, मदनसोर, मालवा नरेश जशो वर्मन, ग्वालियर अभिलेक, प्रतिहार नरेश भोज, ठीक है, ये लास्ट के दो अपने ही शोड़ देने हैं, समझ गए, कुई बात क्लियर, अब हमने पहले पड़ा अभिलेक अभिलेक, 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 अभिलेक का मतलब क्यों होता है, अभिलेक मान के चलो, ये है कोई भी दिवार, जा फिर कोई भी पत्थर, यहाँ पर किसी ने, पुराने व्यक्ति ने, यहाँ पर गोड़ा बनाया है, फिर यहाँ पर साप बनाया है, यहाँ पर बंदे का चितर बनाया है, यहाँ पर कोई दोड रहा है, यहाँ पर किसी के अनाज के दाने बनाए है, तो हमें क्या पता चला, कि पुराने समय पर यहाँ पर बंदा दो पैरों पर चलता था, और यहाँ पर साप भी था, यहाँ पर गोड़े भी दोड़ते थे, यहाँ पर को हमें पता चलती है समझ गए? आई बात समझ में ठीक है? अब बारी आती है अभी लेखों की study को क्या कहते हैं? अभी लेखों की study को क्या कहते हैं? तो द्यान में रखेगा epigraphy ठीक है? समझ गए? अब बारी आती है मान के चलो इस परकार से चोरी दूँगा इस परकार से इस परकार से ठीक है इस परकार से मान के चलो आप भारत है ये ठीक है ये है आपका शिरलंका अब बोला जाता है जो हमारे उत्तर मेंस उत्तर भारत है और ये है हमारा दक्षिन भारत जितने भी यहां पर मंदिर है ना जितने भी यहां पर उत्तर भा नावट, नागर शैली की है, ठीक है, दक्षिन वारत की जो मंदिर है, इनकी द्रैविड शैली कहलाती है, समझ गए, समझ गए, ठीक है, इने शैलियों के लावा हमारे पास एक और शैली है, क्या है, पंचायतन, ठीक है, अगर आपको ये पूछ ली जाए, लास्ट के मंदिर कांदरिया, महादेव मंजर कहा है, खुजराओ में है ब्रमेश्वर मंदर कहा है, भुगनेश्वर में है लक्षमन मंदर कहा है, खुजराओ में है लिंगराज मंदर कहा है, भुगनेश्वर में है दशावतार मंदर कहा है, देवगड में है गोल कुंडा मंदर कहा है महारास्ट में समझ गए next यहाँ पर आपको किस परकार से question आता है सबसे पहले यह जान लो कि human को scientific name क्या है human sapiens अब question आपको यह वाले पहला शोर देना है दूसरा आपको इतना सा याद रखना है तीसरा भी शोर देना है अब इस fact में आपको किस परकार से question आते हैं कि आग का विश्कार number A option पूरा पाशान काल में हुआ था B option मद्य पाशान काल में हुआ था C option नव पाशान काल में हुआ था D option इन में से किसी में भी नहीं हुआ था तो आपको टिक लगाना है आग का विश्कार पूरा पाशान काल में हुआ था अगर पहिये का पूछा जाए तो नव means नव पाशान काल में हुआ था समझे सबसे पहले इनसान ने किसे पालतू जानबर बनाया था किसे कुत्ते को दादू का प्रयोग तामबा जानबर सबसे पहले जानबर सबसे पहले जानबर कौन था बताओ मेरे साथ साथ बोलो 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 जानबर था कुत्ता ठीक है और धातू, सबसे पहले धातू कौन सी थी, किसका प्रयोग किया था इंसान ने, तामबा, क्या वो लमने, तामबा, ठीक है, सबसे पहले ओजार की बात की जाए, तो कुलहाडी, ठीक है, कुलहाडी, ठीक है, समझ गए, अगर कृशी की बात की जाए, तो कृशी कब इश्कार तो नव पशान काल में, ठीक है, सबसे पुरानी फसल, गेहूं, सबसे पुरानी और पहली फसल, सबसे पुरानी पुरानी व पहली फसल, क्या वह हुआ, गेहूं, समझ गए, आई बात समझ में, क्रिशी का पहला उधारन, कहां मिला था, मेहरगड, ठीक है, अब सबसे पुराचीन नगर, सबसे पुराचीन नगर, महाँचो डाड़ो, इसे माउंड ओफ डेड भी बोलते हैं जहां मरितकों का तिला भी बोलते हैं अब स्टार्ट होगी कहानी हम स्टार्ट करेंगे काफी इंटरस्टिंग है एक फिलम भी आई थी उसकी भी थोड़ी तक आने डिस्कूस करूँगा क्या क्या इनकी शोटेस थी इंटरस्टिंग है महोंजो दड़ो इसमें हम पढ़ेंगे बार-बार सुना होगा आपने हडपा, हडपा क्या है फिर महोंजो दड़ो क्या है फिर लोथल क्या है फिर ये वाले सारे नगर दयनंद सानी कौन है ठीक है, विनर्जी कौन है, आर्डी मार्शल कौन है, ठीक है, यह हमारा आएगा पार्ट नमबर टू, वी रेडी, इस वीडियो को प्यार दोगे, तो ही आपको इंट्रेस्टिंग इसी परकार से, नॉलेज इसी परकार से वीडियो आपको प्रोवाइड करवाते जाएंगे, क्योंकि इस बरकार से भी जो स्क्रीन शोट हैं, जा कोई भी स्लाइड्स हैं, हमारी टीम की मेहनत लगती है, और मेहनत हमें चुपती नहीं है, यदि आपकी वीडियो में रिस्पोंस है, ठीक है, अच्छा रिस्पोंस है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, यूट्यूब के लावा, बार बार बोलते हैं हम, हमारा, हम, वोट्सैप पर भी है, इस बरकार से आपको क्योज, रोज के रोज पोस्ट कि आपको सिंपल सा इंस्टाग्राम पर ये वाली आईडी सर्च कर लेनी है, पहुंच जाओ, तो आपको यहाँ पर तीनो के तीनो लिंक में रिल सकते हैं, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में तीनो के लिंक है, इस परकार से टेलिग्राम पर इस परकार की पोस्ट दी जाती है, ये वाली आईडी सर्च कर लो, ये वाला लोगो लगा होगा, यहाँ पर ये वाला लगा होगा, तो इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक आप खुश रहीगा, पढ़ते रहीगा, धन्यवाद, जय हिन, जय हिमाचे.